Welcome back my basic class. तो आज की क्लास में हम सीखेंगे रास्ते का क्षेत्रफल निकालना और क्षेत्रफल को लेकर ये हमारी तीसरी क्लास है, यानी तीसरा video है। यहाँ पर हमने एक सवाल लिया है, एक maidan की लंबाई 50 मीटर है और चौड़ाई 40 मीटर है, इसके बाहर चारों तरफ 2 मीटर चौड़ा रास्ता है, तो रास्ते का क्षेत्रफल बताओ। तो यहाँ पर हमने चित्र बना लिया है। तो इसकी बाहरी जो लंबाई है वो है 50 मीटर की, चौड़ाई है 30 मीटर और इसके अंदर 2 मीटर चौड़ा रास्ता है चारों तरफ से। तो हमें क्या करना है, इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है। तो यहाँ पर देखिए दो आयत बन रहे हैं, एक तो ये बन रहा है बाहर की तरफ आयत जिसकी लंबाई है 50 मीटर और चौड़ाई है 30 मीटर, और एक आयत और बन रहा है इसके अंदर, ठीक है, उसकी लंबाई चौड़ाई हम निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कुल क्षेत्रफल निकालना है रास्ता सहित। तो यहाँ पे लिखेंगे हम रास्ता सहित क्षेत्रफल बराबर, kshetrafal ka sutra आपको पता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो हमारी लंबाई कितनी हो रही है, 50 मीटर की हो रही है और चौड़ाई हो रही है हमारी 30 मीटर, ठीक है। तो इसका गुणा करेंगे हम तो ये हो जाएगा 1500 वर्ग मीटर। तो 1500 वर्ग मीटर जो है ये टोटल क्षेत्रफल आ गया है रास्ता सहित। अब हम रास्ता को छोड़कर निकालेंगे, निकालेंगे हम सॉरी रास्ता छोड़कर क्षेत्रफल। तो रास्ता छोड़कर हमारा जो क्षेत्रफल बन रहा है वो कितना बन रहा है, तो देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक पूरा 50 है, और अब अंदर वाली इस लंबाई की जो है माप निकालनी है हमें। तो देखिए 2 मीटर तो इधर से कम हो गया और 2 मीटर इधर से कम हो गया, तो ये रह जाएगा 46 मीटर, 46 मीटर की लंबाई रह जाएगी इसकी। और चौड़ाई देखते हैं इधर, तो पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक 30 है, और तो 2 मीटर इधर से कम कर दो इसको और 2 मीटर इधर से कम कर दो, तो ये चौड़ाई इसकी रह जाएगी 26 मीटर, ठीक है। हमने रास्ता छोड़ करके और लंबाई चौड़ाई इसकी निकालनी है। तो रास्ता छोड़कर जो लंबाई बन रही है हमारी, तो यहाँ पर करेंगे रास्ता छोड़कर क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। तो यहाँ पर हमारी लंबाई बन रही है 46 मीटर, क्योंकि 2 मीटर इधर से कम हो गया, 2 इधर से कम हो गया, तो 46 गुणा 26, छब्बीस कैसे? क्योंकि ये पूरा तीस है बाहर की तरफ, और जब अंदर का निकालेंगे तो दो मीटर इधर से हो जाएगा कम और दो मीटर इधर से हो जाएगा, तो छब्बीस हो गया। ठीक है, तो ये इसको गुणा करेंगे हम तो ये हो जाएगा ग्यारह सौ छियानवे वर्ग मीटर। ठीक है, तो अब हमारा बाहरी तरफ यानी पूरा क्षेत्रफल निकाल लिया हमने और रास्ता छोड़कर हमने क्षेत्रफल निकाल लिया है। ठीक है, अब हमें रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है, तो यहाँ पे लिखेंगे रास्ते का क्षेत्रफल बराबर कुल क्षेत्रफल माइनस रास्ता छोड़कर क्षेत्रफल। तो यहाँ पर हमारा हमारा कुल क्षेत्रफल है यहाँ पर पंद्रह सौ मीटर, पंद्रह सौ वर्ग मीटर, और रास्ते को छोड़कर है हमारा यहाँ पर ग्यारह सौ छियानवे वर्ग मीटर। अब घटा करके शेष बचेगा यहाँ पर तीन सौ चार वर्ग मीटर। ठीक है, तीन सौ चार वर्ग मीटर यहाँ पर इसका रास्ते का क्षेत्रफल आ चुका है, ये इसका आंसर आ गया है। उम्मीद करता हूँ सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई डाउट है तो मुझे कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलता हूँ अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।